सेंद्वा तीन लोग कोरोना पाजिटिव पाए जाने की बाद अज प्रशासन ने पाजिटिव पाए गए लोगों के रिलेटिव और संपर्क में आए लोगों के साथ अमन नगर और आसपास के छेत्रों में बड़े इस्तर पर सर्विय अभ्यान चलाया कुल 1000 मकानों में रहने वाले 6000 लोगों का सर्वे किया गया कुल 28 से 30 लोगों का सेंपल लिया गया है जिसे जाज के लिए बेजा जाएगा वही जो लोग पाजिटिव पाए गए ही कल रात उन्हें बड़वानी से इंदोर भीज दिया गया है इसी के साथ साथ इन लोगों का इला सेंद्वा की दो नीजी अस्पतालों सहित सेंद्वा सिविल अस्पताल में हुआ था सेंद्वा सिविल अस्पताल की डॉक्टर नर्स और वर्डवाई कुल 15 लोगों का भी सेंपल लिया गया है आईए हम आपको सुनाते ही प्रशासन द्वारा उठाए गए कदमों को लेकर क्या बोले DHO डॉक्टर सित्या स्टूनिवार खलवारी मोले मजिद गली स्ट गण्टर सुस्मानिकि जिसमें लगबग लगबग दस जो लोग है सब्दी खाथी के पाए गए हैं और 37 जो मरीज थे वो पूर्व सही ब्लड पेसर या सुगर के से मरीज थे और उसमें आमने जो निकाले हैं जो सहाट साल से अधिक उम्र की जो थे भुजूर्ग वो हमारे लगबग दोस्तों अठ मिठेख मि थे गुझ dal LOVE लड़के थे या उनके पूर बच्चे कर्ते हैं इन लोगों को सारे यहां की छिष्ठानीक करूनाइश पतार्य मिचन की चर्चे की वहां पर उन लोगों का सेंपल लिया गया और सेंपल लेने के बादर भजूम चैनलों आठा लोग कि चार लोग वहां से पैजे गए थे इस तारीक के तो उसके बाद उसमें से जो सेंपल चारो खेजे दे उसमें से तीन के सेंपल पाज़िव आये, एक का सेंपल नेगेटीव आये, तो उनको अलग अलग वहां से रात को इन्दौर शिफ्ट कर दिया गया नहां से करीब 15-16 क तर्मुचारयों का भी सेंपल लिया गया, जब वोसे क्या है कि परोनाइस्पताल में भी उनने टीटमेंट के आश्च वाद आया, इस्तानी अस्पताल अनन्द में भी इलाज करवाया, और यहां भी यहीं फिविराज्पताल में भी आए तो यहां पर भी जो जो उनके आपकेट्स माइनग, सभी सिस्टर्, वाडवाय, दाक्टर्स सभी का सेंपल के लिए रिए तो इस्तानी परोनाइस्पताल में परेंगे करेंगे usual, तो है हम दो आपकेट्सों क्यांकिया थैन्सक्राइगर सेंपल रह थे लिए विए बहुए निया है, तर्र प्र रह दोव